Bhagalpur के वार्ड नंबर पचास और इक्यावन में वर्षों से सड़कों पर जल जमाव है। यह जल जमाव नाली के पानी के चलते हुआ है, जिसके चलते हर आने जाने वाले लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ता है। ना तो लोग एक तरफ से दूसरी तरफ आ सकते हैं और ना ही जा सकते हैं, लेकिन प्रशासन व नगर निगम का इस पर कोई ध्यान नहीं है। इस खबर को मीडिया में प्रमुखता से दिखाया गया था, जिसके बाद भागलपुर के मेयर डॉक्टर वसुंधरा लाल और deputy mayor doctor Salahuddin Ahsan ने पदभार ग्रहण करने के बाद इस पर संज्ञान लेते हुए आज इसका निरीक्षण किया और जल्द ही इस पर काम करने की बात कही। उन्होंने कहा कि सिर्फ नाले की उड़ाही करने से इसका समाधान नहीं होगा, बल्कि इस पर जल्द ठोस कदम लिया जाएगा, जिससे यहां के रहने वाले लोगों को आगे भी किसी तरह की परेशानी न हो।
हाँ, आके निरीक्षण किए कि कहाँ पर मेन प्रॉब्लम कहाँ है, बेसिक प्रॉब्लम कहाँ है, जहाँ से ये समस्या उत्पन्न होती है। तो वो समझ में आ गया कि जहाँ मेन जगह है, जहाँ वो क्लियर रहना चाहिए, वो पूरा क्लियर है नहीं। जब तक वो क्लियर नहीं होगा तो वो जल जमाव की समस्या बनी रहेगी। तो वही देखने के लिए हम आए थे, वो निरीक्षण कर लिए हैं। अब इसको रखेंगे जहाँ हम नगर निगम में और लोगों के साथ मिलके बैठ के देखेंगे कि जो जहाँ से ये होना चाहिए, जहाँ पर वो क्लियर होना चाहिए, उसको ध्यान देना है मेन, तभी पीछे का वो क्लियर होगा। केवल पीछे का नाली उड़ाने से नहीं होगा, वो जहाँ निकासी का मेन पॉइंट है उसको सही करना पड़ेगा।
कब तक हो जाएगा मैम?
इस पर हम लोग पूरी तरह से भिड़े हुए हैं और जितना जल्द से जल्द होगा इस पर कार्रवाई होगी।
गत एक महीना पहले से एक नगर निगम के लोगों ने आके नाला साफ करने के तहत में इन्होंने हमारे पुल को डैमेज किया। इसके अंदर काफी सारी कॉलोनी के लोग जो यहाँ पे रहते हैं उनको काफी भारी मुशक्कत करना पड़ रहा है। हम लोग ने नगर निगम के लोगों को बताया कि भाई साहब ये ऐसा क्यों, तो उन्होंने कहा कि अब मेयर मेयर से मैं बात की तो उन्होंने आश्वासन दिया है कि आप घबराइए मत, बहुत जल्दी ही मैं इसका काम कराने के लिए तैयार हूँ।
आज आपके वार्ड में मेयर आई थी।
पार तो होगा तीस चालीस पैंतालीस साल से बेसी है, और इधर तोड़ दिया है। नाली साफ करने में समस्या मतलब हम लोग का सब प्रॉब्लम होता है गाड़ी जाने में आने में, हम लोग का सामान नहीं घुसता है बगल में।
समस्या क्या हो रहा है? समस्या क्या है? अभी।
भागलपुर में इलेक्ट्रॉनिक प्रिंट व वेब जर्नलिस्टों के बीच माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के कंट्री हेड राजीव कुमार ने अपनी बात रखी। आने वाले समय में सूचना का संग्रहण, भाषाई उलझन और संपादन की प्रक्रिया को आसान बनाने के लिए ओपन आई के माध्यम से जी पी टी चैट तैयार किया गया है, जो समाज के हर तबके के लिए उपयोगी होगा। मौजूदा वर्ष दो हज़ार तेईस डिजिटल दुनिया के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को लेकर चर्चित रहने वाला है। पारिवारिक दौरे पर भागलपुर पहुंचे माइक्रोसॉफ्ट इंडिया के एम डी राजीव कुमार ने खासकर पत्रकारों को जर्नलिस्टिक अप्रोच के नए दौर में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की महत्ता की गंभीरता को बताया।
दुनिया में जस्ट एक महीने पहले एक नया टेक्नोलॉजी आया है, इसका नाम है जीपीटी चैट। आपने सुना है या नहीं सुना है? वो सारे दुनिया के सारा इंफॉर्मेशन से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बना है। कंपनी का नाम है ओपन एआई, माइक्रोसॉफ्ट इन्वेस्ट की है और हम अभी एक ऐप बनाए हैं जीपीटी चैट। ये साल जो है twenty twenty three artificial intelligence का इन्फ्लेक्शन ईयर है, मतलब सब कुछ चेंज हो जाएगा। दुनिया में जितना भी नॉलेज था इस चैट को पता है। अगर आप पूछे Bhagalpur में बेस्ट क्या है, वो बता देगा कि Bhagalpur में क्या बेस्ट है। तो पूरा दुनिया, आप लोग जो भी जैसे जर्नलिस्ट है ना, आप लोग आप लोगों को कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए, आप जाइए G P T chat dot com में, आपको सर्च करने की भी जरूरत नहीं, वो पूरा निचोड़ बता देगा आपको कि कोई इंफॉर्मेशन चाहिए, किसी का हिस्ट्री चाहिए, किसी का इंफॉर्मेशन चाहिए, वो सारा चीज आपको निष्कर्ष बता देगा। दुनिया वहां पहुंच गई है कि कंप्यूटर उतना सोच सकता है, उतना जान सकता है जितना कि कोई इंसान जान सकता है। पहली बार हुआ ये, पहली बार हुआ है। सो एनीवे I thought मैं बता दूं आपको कि दुनिया कहाँ जा रही है एटलीस्ट, ताकि अगर आप जब पढ़ेंगे इसके बारे में, जीपीटी चैट के बारे में सारे पूरी दुनिया में बात हो रही है, तो that I think is my new <laughs> learning. ठीक है।
बिहार के शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर के द्वारा रामचरितमानस को लेकर दिए गए बयान के बाद राजनीतिक पारा लगातार चढ़ा हुआ है, जिसके बाद पूरे प्रदेश में आज बीजेपी कार्यकर्ताओं के द्वारा रामचरितमानस का पाठ किया जा रहा है। Bhagalpur के लाजपत पार्क स्थित संकटहरण दरबार हनुमान मंदिर में भाजपा Bhagalpur द्वारा रामचरितमानस के सुंदर कांड का पाठ सामूहिक रूप से किया गया। इसमें सभी कार्यकर्ताओं ने लय और ताल के साथ पाठ पूरा किया। इस दौरान भाजपा नेत्री और प्रदेश कार्य समिति सदस्य डॉक्टर प्रीति शेखर ने कहा कि शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर प्रसाद के द्वारा रामचरितमानस पर विवादित बयान देकर करोड़ों हिंदू सनातनियों की भावना को आहत करने का काम किया गया है। रामचरितमानस का पाठ कर उनके आपत्तिजनक बयान का विरोध दर्ज किया गया है। समापन हनुमान चालीसा पाठ कर किया गया। अवसर पर कार्यकारी जिला अध्यक्ष संतोष कुमार, लोकसभा संयोजक शरद लालपुरिया, प्रदेश कार्य समिति सदस्य प्रीति शेखर, जिला उपाध्यक्ष श्यामल किशोर मिश्रा, विजय कुमार कुशवाहा, रोशन सिंह, जिला महामंत्री देवव्रत घोष, अभिनव कुमार, जिला मीडिया प्रभारी इंदुभूषण झा, प्यारे हिंद जिला मंत्री प्रणब दास, पृथ्वीराज उमाशंकर, जिला प्रवक्ता राजेश टंडन के अलावे दर्जनों कार्यकर्ता मौजूद रहे।
ये बिहार के माननीय शिक्षा मंत्री, उनका जो बयान आया था, हम सबों के का जो धार्मिक ग्रंथ है, सबों के जिन जिस ग्रंथ पर आस्था है सभी हिंदू समाज की, श्री रामचरितमानस के कुछ पंक्तियों को लेकर, कुछ दोहे को लेकर जो उन्होंने आपत्तिजनक बयान दिया है, उसके खिलाफ में आज भारतीय जनता पार्टी भागलपुर परिवार आज यहाँ पर रामचरितमानस का पाठ करके उनको ईश्वर भगवान श्री राम सद्बुद्धि दें और शिक्षा मंत्री में जो शिक्षा का जो शब्द जो जुड़ा है उस म, उन माननीय मंत्री को सद्बुद्धि देकर इतनी जरूर उनमें बुद्धि भरने का कार्य करें जिससे कि वो इस प्रकार के अनर्गल और बयानबाजी से वो बचें और भगवान उनको इतनी सुबुद्धि जरूर दें कि वो करोड़ों लोगों की आस्था के साथ खिलवाड़ करना बंद करें। आज इसी की निमित्त आज यहाँ पर श्री रामचरितमानस का पाठ भारतीय जनता पार्टी के द्वारा किया जा रहा है।
तो पार्टी इतनी मजबूत है, विपक्ष भी मजबूत है, आखिर केस क्यों नहीं कर?
देखिए, ये तो कई जगह आप देख रहे हैं, जहाँ तक केस की बात है तो कई जगह उन लोगों ने आगे बढ़कर उनके खिलाफ मामला दर्ज कराने का प्रयास किया है। यह स्वयं सरकार को ऐसे मंत्री को अविलंब बर्खास्त करना चाहिए जिनकी की मंशा लोगों की आम भावना से खिलवाड़ करने की है। मैं आपसे पूछना चाहती हूँ, आपके माध्यम से मैं सरकार से मैं ये पूछना चाहती हूँ, क्या कोई कोई भी व्यक्ति जो आपके एक बहुत महत्वपूर्ण पद पर बैठे हुए हैं, क्या उनको किसने अधिकार दिया है कि वो लोगों के आस्था पर वो खिलवाड़ करे, प्रहार करे? रामचरितमानस के बारे में शिक्षा मंत्री उनको ये नहीं मालूम है कि श्री रामचरितमानस जो रामायण हमारा जो ग्रंथ है, उस ग्रंथ में किस प्रकार से भगवान राम के महात्म्य के बारे में बताया गया है, किस प्रकार माता सीता, माता जो भगवान जो लक्ष्मण उनके भाई है, उनके उनके पूरे परिवार सबके बारे में बताया गया, किस प्रकार से राम ने रावण की लंका में जाकर उनका उनका नाश किया। जो इस पूरे प्रकरण को जिस प्रकार से रामायण में बताया गया, क्या उनकी जानकारी उनको नहीं है? और अगर अगर उनको जानकारी नहीं है तो सबसे पहले ऐसे व्यक्ति को शिक्षा मंत्री भी रहने का हक नहीं है, उनको अविलंब निष्कासित करना चाहिए सरकार को और एक मिसाल कायम करना चाहिए।
बिहार में इन दिनों जातिगत जनगणना का काम चल रहा है और सरकार के द्वारा इसकी जिम्मेवारी राज्य सरकार के द्वारा शिक्षकों पर दी गई है, जिस कारण पूरे प्रदेश में बच्चों के पठन पाठन पर इसका खासा असर दिख रहा है। हम जो तस्वीर आपको दिखा रहे हैं वो भागलपुर के हसनगंज मध्य विद्यालय की है। इस तस्वीर में सरकारी स्कूल के टीचर अपने कार्य के प्रति लापरवाही बरतते हुए दिख रहे हैं। जनगणना के काम में लगे शिक्षक अपना काम छोड़ स्कूली बच्चों से जनगणना का फॉर्म भरवा रहे हैं। जो काम शिक्षकों को दिया गया है उसे छात्रों से पूरा करवाया जा रहा है। स्कूल परिसर में छात्रों से किसी प्रकार का काम करवाने पर रोक है, लेकिन सरकारी शिक्षक सरकारी नियमों को दरकिनार कर जनगणना का काम छात्रों के भरोसे छोड़ दिए हैं।
गन्ना जनगणना का।
का फॉर्म भर रहे हो? कौन दिया भरने के लिए?
दिलीप सर।
स्कूल में आए थे पढ़ने के लिए ना, आज पढ़ाई नहीं हुआ।
हाँ। नहीं।
भागलपुर के सत्यम वेब स्कूल में प्राइवेट शिक्षक एसोसिएशन के सामूहिक प्रयास से सुपर इकतीस बैच शुरू करने का संकल्प लिया गया है। सुपर इकतीस बैच में चयनित छात्रों को निःशुल्क पढ़ाने की व्यवस्था रहेगी। इसके लिए एक लिखित परीक्षा की भी व्यवस्था की गई है, जो बाईस जनवरी दो हज़ार तेईस रविवार को आयोजित की जाएगी, जिसका आवेदन पत्र भागलपुर के सभी प्राइवेट शिक्षण संस्थानों में उपलब्ध है। परीक्षा का समय दिन के ग्यारह बजे से दो बजे तक निर्धारित किया गया है। इसमें ग्यारहवीं, बारहवीं एवं इंटर पास बच्चे शामिल हो सकते हैं। फॉर्म भरने की अंतिम तिथि उन्नीस जनवरी दो हज़ार तेईस है। सत्यम वेब में आयोजित एक प्रेस वार्ता के दौरान यह जानकारी Bhagalpur के प्रमुख शिक्षकों के द्वारा दी गई। मौके पर सत्यम वेब के निदेशक राजेश कुमार, राकेश कुमार के अलावे मनीष सांडिल्य, डी के भारतीय, जे पी उजाला, गौरव कुमार, विनय यादव, आर के झा, अजीत ओम, मुकेश कुमार सहित अन्य शिक्षक उपस्थित रहे। परीक्षा के रिजल्ट का प्रकाशन एक फरवरी दो हज़ार बाईस को होगा।
प्रेस कॉन्फ्रेंस का उद्देश्य ये है कि हम लोग सुपर थर्टी वन लॉन्च कर रहे हैं। ये लॉन्च किया जा रहा है जेई मेंस और नीट के लिए। ये वैसे बच्चों के लिए किया जा रहा है जो फाइनेंशियली वीक हैं, पुअर बैकग्राउंड से आते हैं, जिन्हें पढ़ने का तो मन है पर संसाधन का अभाव है। तो Bhagalpur के हर एक शिक्षकों के द्वारा एक कलेक्टिव सहयोग के रूप में ये निःशुल्क शिक्षा स्टार्ट किया जा रहा है। इसका मकसद है कि Bhagalpur का खोया हुआ प्रतिष्ठा वापस लाना, इकतीस में इकतीस बच्चे को अगले साल सफल कराकर पूरे इंडिया लेवल का ध्यान Bhagalpur की ओर खींचना इसका मेन मकसद है। इसके लिए बाईस जनवरी को एक एग्जामिनेशन हो रहा है, जिसका फॉर्म हर एक कोचिंग सेंटर पर, हर एक इंस्टीट्यूशन में अवेलेबल है। सभी लोगों से निवेदन है कि निःशुल्क ये फॉर्म मिल रहा है, आप इसको भरें और एग्जामिनेशन में शामिल हों। उसके बाद एक काउंसलिंग सेशन है जिसमें पेरेंट्स के साथ काउंसलिंग होगा, तब उसके बाद क्लास स्टार्ट होगा।
महंगा है और बहुत छात्र इसमें जुड़ नहीं पाते हैं, पढ़ नहीं पाते हैं। इसके कारण इस परसेप्शन को ख़त्म करने के लिए हमने एक प्रयास शुरू किया है, जो Bhagalpur के विभिन्न संस्थानों के सारे शिक्षकगण एकजुट होकर यह एक अभियान चलाए हैं, जिसमें कि निःशुल्क शिक्षा प्रदान की जाएगी ऐसे छात्रों को जो कि गरीब हैं, ज़रूरतमंद हैं और प्रतिभावान हैं। आज हमारा टैलेंट हमसे माइग्रेट करके दूसरे शहरों में चला जा रहा है और रिजल्ट वहाँ के लिए कर रहा है, और ऐसे छात्र छूट जा रहे हैं जिनके पास थोड़ा सा धन की कमी के कारण वो नहीं कर पा रहे हैं। तो हम अपनी प्रतिभा को बहुत आगे ले जाना चाहते हैं और उसको राष्ट्र लेवल पे प्रदर्शित करना चाहते हैं। यही हमारा उद्देश्य है और इसके लिए हम Bhagalpur के सारे शिक्षकों के बहुत आभारी हैं, जिन्होंने कि इस तरह का प्रयास के लिए एकजुट मन बनाया है।
हम लोग आज ये जो मिले हैं, इसमें हम लोग सुपर थर्टी वन के लॉन्च में मिले हैं और सुपर थर्टी वन का बहुत ही प्योर एक विजन है जिससे कि हम लोग ऐसे बच्चों तक शिक्षा को पहुंचा सकें जो कि टैलेंटेड हैं, जिनके पास क्षमता है, परंतु बहुत सारे कारणों से वो लोग पीछे रह जाते हैं। उन कारणों में पहला तो उनका इकोनॉमिक बैकग्राउंड होता है और दूसरा कि सही जगह वो पहुंच नहीं पाते हैं। उनके पास टैलेंट है परंतु सही जगह नहीं पहुंच सके। तो Bhagalpur के सभी टीचर्स मिल करके उन टैलेंट को सर्च करके और उस पर कलेक्टिव इफेक्ट डाल करके, जिससे कि सभी टीचर्स के, जिन टीचर्स के पास जो खास सुविधा है, जो खास ताकत है, वो उनको प्रदान करके जेई और नीट के लिए इकतीस और थर्टी वन, इन थर्टी वन को सेलेक्ट करके हम लोगों को उनको पास कराना है, जिससे कि, कि बिहार ही नहीं पूरे इंडिया लेवल पर हमारे भागलपुर का नाम ऊंचा हो और बच्चों में जो बच्चे सेलेक्ट नहीं भी हो पाएंगे उनके भी मन में एक लालसा जगे, एक जिज्ञासा हो, एक उत्साह जगे कि हम भी ये कर सकते हैं, और जिससे अगली बार ये और ज़्यादा बड़ा हो सके और ज़्यादा लोग इसमें भाग ले सके और रिजल्ट और बेहतर हो सके। इसमें तो मेनली टेंथ पास बच्चे और जो अभी इलेवेंथ, अभी जो एग्ज़ाम हो रहा है वो इलेवेंथ से ट्वेल्थ में गोइंग, ये ज़रूर बहुत ही ध्यान से सुना जाए कि इलेवेंथ से जो अभी ट्वेल्थ में जा रहे हैं उनके लिए ये फेज चल रहा है, और अगले फेजेज में जो ट्वेल्थ का एग्ज़ाम दे चुके होंगे उनके लिए भी वन ईयर कोर्स होगा और जो टेंथ का एग्ज़ाम देंगे उनके लिए भी टू इयर्स कोर्स होगा।
भागलपुर के मनाली चौक पर सड़क सुरक्षा सप्ताह के अंतिम दिन मोटर वाहन निरीक्षक और ट्रैफिक डी एस पी के द्वारा सघन जांच अभियान चलाया गया, जिसमें हेलमेट नहीं पहनने वाले वाहन चालकों से जहां फाइन वसूला गया, वहीं हेलमेट पहनकर गाड़ी चला रहे लोगों को गुलाब का फूल भेंट किया गया। इस दौरान नुक्कड़ नाटक का भी आयोजन किया गया, जिसमें हेलमेट लगाने और चारपहिया वाहनों पर सीट बेल्ट का इस्तेमाल करने को लेकर लोगों को जागरूक भी किया गया।
बिहार राज्य में सड़क सुरक्षा सप्ताह जैसे कि मालूम है ग्यारह तारीख सत्रह चल रही है, आज लास्ट दिन है। इसी परिप्रेक्ष्य में विभाग के अनुसार आज नुक्कड़ नाटक का प्रस्तुति करके लोगों को सड़क सुरक्षा के बारे में जागरूक किया जा रहा है। साथ में हेलमेट का भी जांच हम लोग के द्वारा किया गया है। करीब हम लोग बाईपास टी ओ एम ई पर बारह गाड़ी को फाइन किए हेलमेट मामले में, और उसके बाद यहाँ मनाली में भी करीब चार गाड़ी को भी फाइन किया गया है।
मुहिम चल रहा है बिहार राज्य और परिवहन मित्र कामगार संघ जिला इकाई भागलपुर के इसमें तत्वा तत्वावधान में चल रहा है। और जो है जाकर के हम लोग देख रहे हैं कि हेलमेट रख के भी लोग हेलमेट नहीं लगाते हैं, उसके लिए हम लोग जागरूक कर रहे हैं। और जो लोग हेलमेट नहीं लगा के चल रहे हैं उसको गुलाब पेश कर रहे हैं, और जो लोग लेके चल लगा के चल रहे हैं उसको हम लोग टॉफी प्रस्तुत कर रहे हैं और जागरूक लोगों को कर रहे हैं, क्योंकि ग्यारह से लेके सत्रह तक जनवरी तक ये मुहिम है बिहार।
जिला पंचायती पंचायत पदाधिकारी परिसर में अधिवक्ताओं के बैठने की जगह को खाली करने का आदेश अंचलाधिकारी के द्वारा तीसरी बार दिया गया है, जिसको लेकर अधिवक्ता जिलाधिकारी सुब्रत सेन से मिलने उनके कार्यालय पहुंचे। अधिवक्ताओं ने जिलाधिकारी को मेमोरेंडम दिया। अधिवक्ताओं का कहना है कि पिछले पच्चीस वर्ष से ये लोग यहां पर बैठते आ रहे हैं। इन लोगों का कहना है कि अगर कोई व्यवस्था बैठने की कर दी जाए तो ये लोग खाली करने को जगह तैयार हैं, लेकिन अगर जगह खाली करा दिया जाता है तो ये लोग कहाँ जाएंगे। इसको लेकर आज जिलाधिकारी को ज्ञापन सौंपा है और मांग की है इस पर जल्द ही कोई फैसला कर निर्णय लिया जाए।
साथी अधिवक्ता बंधु जिलाधिकारी महोदय के पास आए हैं। हम लोग बैठते हैं इनके परिसर में, पाँच घंटे हम लोग काम करते हैं, बाकी तो सेवा करते हैं जनता का हम लोग। तो हुआ ये है कि जिलाधिकारी महोदय के आदेश में ये आया है कि उस जगह सभी जितने अधिवक्ता बैठते हैं उनका स्थान खाली करा दिया जाए, जबकि हम लोग आज पच्चीस तीस साल से इस परिसर में बैठ रहे हैं।
परिसर किनका है?
परिसर तो हम लोग बैठते हैं, सेवा देते हैं, पर जिला पंचायत राज पदाधिकारी का ये या कलेक्टर महोदय का ही हाथा है, इसको तो नहीं झुटलाया जा सकता है। हम लोग जनता की सेवा करते हैं, उनका सहयोग करते हैं, कोर्ट का काम करते हैं। हम लोग बैठते हैं चार पाँच घंटा। तो आदेश हो गया है जिलाधिकारी महोदय का कि आप लोग भी इसको माने अपना जो भी बनाए हैं बैठने का स्थान उसको खाली कर दें। तो हम लोग कहने आए हैं कि श्रीमान हम लोग को तो चार घंटा है और जन सेवा हम लोग करते हैं, हम लोगों से तो आपको कोई खतरा नहीं है, कोई दिक्कतें नहीं है। तो इस तरह का आदेश को पुनर्वापस लिया जाए और हम लोग को शांति से जो अपना पेशा है उस पेशा को करने दिया जाए, न्यायालय का काम करने दिया जाए।
अगर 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 बात नहीं मानी जाती है तो क्या करेंगे?
नहीं, हम लोग तो प्रयास करेंगे, हम लोग कानून के ज्ञाता हैं, कलम के ज्ञाता हैं, हम लोग ज्ञापन दे रहे हैं, उनसे निवेदन कर रहे हैं, जरूर मानेंगे।
सरकार के द्वारा किसी भी काम को आसान तरीके से करने के लिए लोगों की सुविधा के लिए डिजिटलाइजेशन किया जाता है। जैसे जैसे लोग इस क्षेत्र में आगे बढ़ते जा रहे हैं, वैसे वैसे लोगों की परेशानियां और बढ़ती जा रही है। दरअसल हम बात कर रहे हैं पॉस मशीन की। सभी पी डी एस डीलरों को अनाज मुहैया कराने को लेकर पॉस मशीन दिया गया है, जिसका भी आम तौर पर हमेशा लिंक फैल रहता है। इसमें धारकों को अनाज का उठाव करने में काफी परेशानी होती है। लोग सुबह और शाम डीलरों के दुकान पर चक्कर लगा रहे हैं। वहीं लाभुकों का कहना है कि डीलर के यहाँ सुबह शाम आते हैं और अनाज नहीं उठ पाता है। हम लोगों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। सरकार द्वारा जो पॉस मशीन दिया गया है उसका सर्वर हमेशा डाउन ही रहता है, जिस कारण काफी परेशानी होती है। हम लोग अपना काम धंधा छोड़कर डीलर के पास जाते हैं और वहां पहुंचते ही डीलर का कहना होता है कि आज सर्वर डाउन हो जाने के कारण अनाज नहीं मिल पाएगा। हम लोग निराश होकर घर वापस आ जाते हैं।
सरकार सुचारू रूप से अपना मशीन चालू नहीं रखता है, इसलिए लिंक फेल है। पब्लिक को अनाज देने में काफ़ी कठिनाई होता है। सात बजे शाम में लिंक आता है,
सुबह में कै बजे आता है?
सुबह में भी नहीं करता है लिंक,
कै बजे तक लिंक रहता है?
सुबह सात बजे तक लिंक रहता है, उसके बाद नहीं होता है।
फिर उसके बाद चले जाता है।
दिन भर ऐसे बैठे रहते हैं, पब्लिक ऐसे बैठा रहता है, भीड़ का भीड़ लगा देता है। समझा बुझा करके किसी तरह रात में बुलाते हैं, रात में आकर के कहते हैं कि क्या कीजिएगा, अनाज लेना है, और कष्ट कर करके आकर के अनाज ले लिया कीजिए।
अब आप ही लोग पता कर सकते हैं।
तो कै बजे तक लिंक रहता है?
सुबह छः बजे से नौ बजे तक लिंक रहता है, बटैया होता है, उसके बाद लिंक बंद हो जाता है।
आ, तो फिर कब बजे चालू होता है?
फिर चार बजे चालू होता है तो सात बजे तक बटैया होता है,
फिर लिंक चले जाता है।
फिर लिंक बंद हो जाता है।
अच्छा, आपका नाम?
लिंक लिंक सही समय पे नहीं रहता है, दिन में रहेगा तब ना बटैया होगा।
आ, तो अभी तक में कितना आदमी उठा चुका है?
अभी एक गिनती कर नहीं सकते हम, बहुत हो गया।
अच्छा
चार दिन से बटैया हो रहा है तो बहुत।
अच्छा
है कि से दिन भर मतलब कि लिंग नहीं आता है, दिन भर बैठ बैठ कर जाता है और वो सात बजे साँझ में लिंग आता है, टेंशन होता है पूरा। हर महीने में वह गति होता है कि बार बार का घूर घूर कर जाता है और सात बजे साँझ में अथी लिंग आता है।
अच्छा, ये कब से हो रहा है आपका?
अरे मतलब कि बहुत दिन है, शायद साल लगेगा, हर महीना में प्रॉब्लम होता है।
कै बजे से बैठे रहे आप लोग?
कै बजे से मतलब कि बिहाने से बोलता है कि आठ बजे आना, बस आता है तो बैठ कर जाता है, फिर घर से आता है घूर कर, फिर आता है घूर कर तो फिर बाहर रंग लिगे नहीं आता है, नहीं आता है।
लिंक नहीं आता काहे? ये कब से हो रहा है लिंक फेल?
लिंक फेल सरकार की कमजोरी है,
दो तीन दिन से।
दो तीन से, दो तीन दिन से।
सरकार इस पर ध्यान नहीं देता है, सुचारू रूप से लिंक नहीं देता है, जनता को दिक्कत होता है।
अच्छा, ये कब से मतलब हो रहा है ये? दो तीन दिन से।
तीन दिन से हो रहा।
अच्छा, और मतलब कै बजे से कै बजे तक रहता है लिंक?
दिन भर तो नहीं रहता, रात में रहता है।
बच्चा जब जन्म लेता है तो कई बार बच्चा तुरंत नहीं रोता है, रोने में देर हो जाता है। ऐसे में बच्चा क्षतिग्रस्त हो जाता है और उसके बचने की संभावना कम हो जाती है, और यदि बचा तो भविष्य में उसमें विकलांगता की समस्या आती है, जिसे सी पी कहते हैं, जिसका कोई माकूल इलाज नहीं है और ज़िंदगी भर बच्चा विकलांगता से जूझ सकता है। ऐसे में पूरे संसार में कूलिंग थेरेपी का सहारा लिया जाता है। जन्म से ठीक छः घंटा के अंदर यदि उसको कूलिंग थेरेपी दिया जाए तो उससे उसका सी पी की समस्या कम होती है और बचने की भी संभावना बढ़ती है। पहली बार बिहार झारखंड में आपके शहर के स्नेह नवजात शिशु बाल सेवा केंद्र में यह मशीन उपलब्ध है। कभी भी ऐसी बात हो कि बच्चा रोने में विलम्ब हो गया तो आप स्नेह नवजात शिशु बाल सेवा केंद्र में जरूर संपर्क करें।